भारत प्रशाशित कश्मीर में जिस तरह के दंगे चल रहे हैं, उसे देखकर लगता है कि वहां के युवाओं की सोच किस परकार चरमपंती की और आकर्शित हो रही है। कश्मीर के युवाओं के लिए यूट आइकन बना बुरहान वानी के मरने के बाद उसके जनाजे के लिए भारी तादात में लोग अपने घरों से भार निकले। और साथ ही सुरक्षा बलों के जवानों के साथ पत्थरबाजी और हिंचा की जिसमें अब तक 16 लोगों की मौध हो चुकी है। पुलिस और सुरक्षा बलों के 100 जवान समेत करीब 2500 से ज़्यादा लोग घायल हुए हैं। आपको बता दे कि बुरहान वानी हिजबुल मुजाइदीन का एक स्थानी कमांडर था जिसने सोशल मीडिया के जरिये कश्मीरी युवाओं को अपनी ओर आकरशित किया था। कश्मीर में आज तक काफी चरमपंथी मारे गए हैं लेकिन कश्मीरी युवाओं में बुरहान को लेकर बड़ा उबाल देखने को मिला है। कश्मीर के युवाओं को लग रहा था कि बुर्हान युवाओं का गुस्सा लेकर भारत सरकार से लड़ रहा है। लेकिन कश्मीरी युवाओं की या सबसे बड़ी गल्ती थी। उमीद यही करेंगे कि कश्मीर में और लोग ना मरें। अगर ऐसा होता है तो यह इस्तिती जल्द ही काबू में आ सकती है। न्यूस पॉइंट ब्यूरो